Jai Sai Ram everyone, welcome to MERE SAI। कैसे हैं आप सब? एक नया दिन और एक नया साई अनुभव लेके आई हूँ आप सभी के लिए। और थंबनेल देख के आप सभी को पता ही चल गया होगा कि आज का टॉपिक क्या है। जी हाँ, नौ दिन नौ दिए का चमत्कार। और ये अनुभव है रेशमा जी का। रेशमा जी बताती हैं कि ग्रेजुएशन के बाद कॉलेज कैंपसिंग से उन्हें मिला एक नौकरी, ठीक है। दो साल त-, दो साल तक वही नौकरी, अ, वो करती रही, पर दो साल के बाद उन्हें लगा कि नहीं, अ, उन्हें कंपनी स्विच करना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया ना, उन्होंने रेजिग्नेशन लेटर कंपनी को दिया और, अ, वो कॉन्फिडेंट थी कि बस एक दो महीने में उन्हें नौकरी मिल जाएगा। तो रेजिग्नेशन, अ, उन्होंने कंपनी से रिज़ाइन तो कर लिया और वो घर बैठे बहुत सारे, अम, अ, क्या कहते हैं, कंपनीज़ में वो अप्लाई कर रही थी। पर होता है ना कि हम सोचते कुछ हैं और होता कुछ और है। तो अप्लाई तो बहुत जगह वो कर रही थी, पर कहीं पे अच्छा पैकेज नहीं मिल रहा था और जहाँ पे अच्छा पैकेज मिल रहा था वहाँ पे वो सिलेक्ट नहीं हो रही थी। ऐसे करके बीत गए तीन साल। रेशमा जी हो गई बहुत मायूस, बहुत हताश और उन्हें अपने डिसीजन पे पछतावा होने लगा। उन्होंने मतलब वो सोचने लगी कि काश अगर मैं पह-, मतलब जॉब रिज़ाइन करने से पहले, आ, कम, बाकी कंपनीज़ पे अप्लाई करती, मुझे कॉल लेटर मिलता तभी अगर मैं रिज़ाइन करती तो वो एक वाइज डिसीजन होता। मैंने गलती कर दी, मतलब मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, ठीक है। तो वो, अ, बताती है ना कि वो यूट्यूब में, अ, वो जो जॉब रिलेटेड जो वीडियोस होता है ना कि, अ, क-, कौन से कंपनी में अप्लाई करेंगे, कहाँ पे वैकेंसीज़ है, फिर कैसे इंटरव्यू क्रैक करें, वो सब वीडियो वो देख रही थी कि अचानक, आ, उन्हें एक वीडियो सजेस्ट हुआ, नौ दिन नौ दिए का चमत्कार, ठीक है। तो रेशमा जी कहते हैं कि इससे पहले वो साईं बाबा पर, आ, साईं बाबा पे इतना मानती नहीं थी। आ, वो जानती थी बाबा है, साईं बाबा है, पर साईं बाबा के बारे में इतना डिटेल्स में वो नहीं जानती थी। तो जब, आ, मतलब उन्होंने सुना ना यूट्यूब में वो एक वीडियो था कि नौ दिन नौ दिया जला के समथिंग हैपेंड, कुछ मिरेकल हुआ, तो उन्हें बहुत इंटरेस्ट लगा। और वो वीडियो, वीडियो ख़त्म करते ही ना दो चार और सिमिलर वीडियोस नौ दिन नौ दिया इस टॉपिक के ऊपर उन्हें सजेस्ट हुआ और वो देखने लगी। फिर उन्होंने, आ, मतलब, उन्हें थोड़ा इंटरेस्ट आया कि ये नौ दिन नौ दिया है साईं बाबा के लिए किया जाता है। फिर ना वो थोड़ा मिरेकल, अ, अ, एक्सपीरियंस जो होता है ना यूट्यूब पे डाला जाता है, हम लोग अपलोड करते हैं, वो सारा अनुभव वो, अ, देखने लगी। और, अ, बाबा के बारे में उन्हें एक आइडिया हो गया कि बाबा क्या है, बाबा की महिमा, बाबा की शक्ति और बाबा के नव गुरुवार व्रत, फिर नौ दिन नौ दिया जो भी है सब उनको पता चल गया, उनको एक आइडिया आ गया और वो डिसाइड करती हैं कि ठीक है मैं भी नौ दिन नौ दिया का जो है प्रोसीडियर मैं करूँगी। तो वो आ, मतलब वो चार पाँच दिन तक बाबा के ऊपर रिसर्च करती रही, ठीक है, और नौ दिन नौ दिया और जो भी है नव गुरुवार व्रत, मतलब चार पाँच दिन वो फुल रिसर्च की, <laughs> वो बोलती है ना मैं पूरा रिसर्च की बैठ के, और फिर चार पाँच दिन के बाद वो जाती है दुकान, वहाँ वहाँ से दिया बाती तेल सब खरीद के लाती है और साथ में साईं बाबा का एक छोटा सा फ़ोटो भी वो ख़रीद के लाती है, क्योंकि उनके घर में बाबा का कोई फ़ोटो नहीं था। तो उन्होंने बाबा को स्थापना स्थापन किया अपने घर के सिंहासन में और नौ दिन मतलब नौ दिन नौ दिया जलाने के पहले बाबा को बाबा से उन्होंने कहा कि बाबा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैंने गलत decision ले लिया था, बाबा मुझे आपके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था, मतलब मैं आपका जानती थी कि आप साईं बाबा हो, पर आपकी इतनी जो महिमा है इसके बारे में मुझे पता नहीं था। तो बाबा मैंने सुना है कि नौ दिन नौ दिया जलाने से बहुत कुछ होता है, कई कई चमत्कार मैंने सुने हैं, तो बाबा प्लीज़ आप मेरी नौकरी लगवा दीजिए, मैं इसी मनोकामना के साथ नौ दिन नौ दिया आपके सामने जला रही हूँ, ठीक है। तो आ, बहुत प्रेम से, विश्वास से और सच्चे मन से रोज़ मतलब नौ दिन तक वो नौ दिया बाबा के सामने जलाती थी और सच्चे मन से बाबा से यही प्रार्थना करती थी कि बाबा मैंने गलत decision लिया है, आप प्लीज़ मेरी मेरी मदद करो, मुझे एक नौकरी मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा। नौ दिन कंप्लीट होने के बाद वो ट्वेल्थ डे था, ठीक है, नौ दिन तो उन्होंने वो प्रोसीजर कंप्लीट कर लिया नौ दिन नौ दिए का। ट्वेल्थ डे था कि अचानक वो एक मेल चेक करती हैं और देखती हैं कि एक कंपनी में उन्होंने, रेशमा जी ने एक साल पहले अप्लाई किया था और वही कंपनी रेशमा जी को इंटरव्यू के लिए बुलाते हैं। ये देख के रेशमा जी हो गई बहुत बहुत खुश, बहुत खुश और इंटरव्यू शेड्यूल होता है और वो इंटरव्यू क्लियर करती है और दो हफ्ते बाद उन्हें नौकरी भी एक अच्छे एमएनसी में नौकरी मिल जाता है। तो रेशमा जी कहती हैं कि तीन साल हर चीज़ मुझे, रेशमा जी यही कहते हैं कि मुझे एहसास हो गया कि हर चीज़ का एक टाइम होता है और बाबा ने बाबा ने भी मेरा हाथ एक प्रॉपर टाइम में थामा। जब मैं इंटरव्यू के वीडियोस कैसे कंपनी में अप्लाई किए जाते हैं ये सब वीडियोस मैं देख रही थी, अचानक से वो नौ दिन नौ दिए का वीडियो सजेस्ट सजेशन में आना, मेरा देखना, ये सच में साईं बाबा का ही मतलब चमत्कार है। और ये 9 दिन 9 दिया का जो चमत्कार मेरे लाइफ पे हुआ, मैं तो वो कहती है कि मैं तो सबको कहूँगी कि बाबा पे विश्वास बनाए रखना और बाबा सब सब आ, समस्या का समाधान करेंगे। बिल्कुल रेशमा जी, यही सबसे सबको यही मैं भी कहना चाहूँगी कि बाबा पे विश्वास बनाए रखना। बाबा को पूजा करने के लिए आपको कुछ सामग्री, कुछ सामान नहीं चाहिए। बाबा सिर्फ आपके प्यार के भूखे हैं। बाबा को सिर्फ आपसे श्रद्धा और सबूरी चाहिए। बाकी आप बाबा के हाथ पे छोड़ दीजिए, वो सब संभाल लेंगे। पर हाँ, ये भी कहूँगी कभी-कभी जब आप निराश होते हैं ना, बाबा आपको लगता है कि बाबा नहीं सुन रहे, नहीं सुन रहे, देखिए हम क्या बुलाते हैं उन्हें, किस नाम से? बाबा, इसी नाम से बुलाते हैं ना। तो बाबा अपने बच्चों बच्चों के लिए हमेशा अच्छा ही सोचते हैं। Baba is never late, never early, Baba is always on time. तो इसी के साथ आज का साई अनुभव यहीं पे समाप्त। और आप सभी से यही कहना चाहूँगी, अगर आप भी अपना अनुभव हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मुझे Instagram पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं, या फिर मेरे व्हाट्सएप नंबर में भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरा ईमेल आईडी, मेरा Instagram आईडी और मेरा व्हाट्सएप नंबर तीनों ही डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। और अगर आपको साईं से जुड़ा हुआ अनुभव सुनना पसंद है, आप बार-बार लगातार सुनना चाहते हैं, जुड़ जाइए MERE SAI परिवार से। टिल then, Jai Sai Ram.